तो बच्चों चैप्टर पढ़ रहे थे हम Taro's Reward. आज बच्चों हम उसी स्टोरी को कंटिन्यू करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। यानी आज के पार्ट में हम जानेंगे रिवॉर्ड फॉर टैरोस ऑनेस्टी, यानी टैरो की जो ईमानदारी थी उसकी वजह से उसको क्या मिला था बच्चों, उसको मिला था रिवॉर्ड। ठीक है, चलते हैं आगे। देखिए, we have been tricked shouted the villagers. अब गांव वाले जोर से चिल्लाना शुरू कर दिया बच्चों ने। उन्होंने कहा कि हमें धोखा दिया गया, हमारे साथ चीटिंग हुई है। Where is Taro, Taro कहाँ है? Let us drown him in this waterfall, कि उसको पकड़ के लाओ और इसी वाटरफॉल में उसको डुबो दो। But Taro had been wise enough to slip behind a rock. लेकिन बच्चों टैरो जो है वो बहुत ज़्यादा वाइज, बहुत ज़्यादा बुद्धिमान था। ठीक है, तो वो क्या करता है, अपने आप को एक रॉक के पीछे, एक चट्टान के पीछे छुपा लेता है। When he saw how things were going on, जब उसने ये देखा कि चीज़ें किस तरीके से हो रही थी वहाँ पर, उसने ये देखा तो उसने आपको कहाँ छुपा लिया बच्चों, उसने अपने आप को छुपा लिया था एक पहाड़ी के पीछे। He was nowhere to be found, और वो कहीं पर भी नहीं मिला। Muttering their anger and disappointment, the villagers left the place one by one. अब बड़बड़ाते हुए और वो निराश हो गए थे, तो गांव वालों ने धीरे धीरे वो जगह एक के बाद एक छोड़ दी, यानी सब वहाँ से चले गए। Taro came out from his hiding place. अब टैरो बाहर निकल कर आया अपनी छुपी हुई जगह से, जहां पर उसने अपने आप को छुपा रखा था। अब टैरो वहां से बाहर निकल कर आया। Was it true, क्या ये सही था? He wondered, उसको आश्चर्य हुआ। Was the sack a dream, क्या जो सैक मुझे मिला था वो क्या सिर्फ एक सपना ही था? Once more he caught a little liquid in his hand. एक बार बच्चों उसने फिर से क्या किया, अपने हाथों में वो लिक्विड लिया and put it to his lips, और उसने उसको पीकर देखा। Put it to his lips यानी उसने उसको अपने होठों से लगाया, यानी पिया। It was the same fine sack, ये वही सैक था। टू the thoughtful सन, उस समझदार और उस अच्छे बेटे के लिए बच्चों। The magic waterfall gave the delicious sack, यानी टैरो क्या करता था, टैरो अपने पेरेंट्स की बहुत केयर किया करता था बच्चों, तो वाटरफॉल उसको क्या दे रहा था, डिलीशियस सैक। ठीक है, उसने क्या दिया उसको, डिलीशियस सैक दिया। To everyone else it gave only cold water, और जो लालची लोग थे बाकी उनके लिए उस वाटरफॉल के पास सिर्फ ठंडा पानी ही था। The story of Taro and his magic waterfall reached the emperor of Japan. बच्चों ये जो कहानी थी टैरो की, ठीक है, और मैजिक वाटरफॉल की, ये कहाँ पहुँची, जापान के सम्राट के पास। He sent for the young woodcutter and rewarded him with 20 pieces of gold for having been so good and kind. उसने उसको बुलवाया बच्चों, ठीक है, और उसको क्या दिए, 20 गोल्ड के क्या दिए, Pieces of gold. क्या दिया उसने? 20 सोने के सिक्के दिए उसको, ठीक है बच्चों। He sent for the young wood cutter, उसने उसको बुलाया और उसको रिवॉर्ड दिया बच्चों, having been so good and kind, इतना ज़्यादा अच्छा होने के लिए, इतना ज़्यादा दयालु होने के लिए। Okay, then he name the most beautiful fountain in the city after Taro. फिर क्या किया, जो सिटी में, ठीक है, उस शहर में जो सबसे सुंदर फाउंटेन था ना बच्चों, उसके नाम पर, उसका नाम किस पर रखा गया? टैरो के नाम पर उसका नाम रखा गया। This said the emperor was to encourage all children. ऐसा कहा जाता है बच्चों कि ये सब उस एम्परर ने क्यों किया था? टू एनकरेज ऑल चिल्ड्रन, सभी बच्चों को प्रोत्साहित करने के लिए, to honour and obey their parents, की वो भी क्या करे, अपने पेरेंट्स का सम्मान करे और उनकी आज्ञा का पालन करे। तो I hope बच्चों आपको स्टोरी बहुत अच्छे से समझ में आ गई। यानी टैरो जो था बहुत थॉटफुल सन था, कहने का मतलब बहुत ही समझदार था, ठीक है, और बहुत ही केयरिंग था। वो अपने पेरेंट्स का बहुत ख्याल रखा करता था। तो उसको रिवॉर्ड किसके द्वारा दिया गया था? उसको रिवॉर्ड दिया गया था जापान के जो सम्राट थे उनके द्वारा। चलते हैं आगे बच्चों क्वेश्चन एंड आंसर की तरफ। फर्स्ट देखिए, why did Taro run in the direction of the stream? Taro जो था बच्चों उस डायरेक्शन में क्यों दौड़ पड़ा था जहाँ से उसको आवाज़ महसूस हुई थी उस स्ट्रीम की, ठीक है। Taro ran in the direction of the stream, उसी दिशा में वो दौड़ पड़ा था, because he was very thirsty, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा प्यासा था। He had never seen a rushing stream, उसने कभी यहाँ पे बहता हुआ पानी नहीं देखा था। और हर्ड the sound, और आवाज़ भी नहीं सुनी थी, of falling water in the forest, यानी पानी के गिरने की आवाज़ उसने फॉरेस्ट के इस पार्ट में नहीं सुनी थी। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं, how did Taro's father show his happiness after drinking sake? यानी टैरो के फादर ने अपनी खुशी कैसे जताई वो सैक पीने के बाद? आंसर है Taro's father stop shivering and started dancing. Taro के फादर ने क्या किया था? शिवरिंग, यानी वो जो कांप रहे थे सर्दी की वजह से वो बंद हो गया, ठीक है। उनको जो ठंड लग रही थी वो ठंड लगना कम हो गई और उन्होंने डांस करना शुरू कर दिया। थर्ड देखिए, why did the waterfall give Taro sake and other waters? के उस वाटरफॉल ने टैरो को क्या दिया? सैक और बाकी को पानी क्यों? The waterfall gave, बच्चों यहाँ पे आपको ए कर लेना है। The waterfall gave Taro sake, Taro को क्या दिया था उसने? सैक एंड अदर वाटर, दूसरों के लिए पानी था। क्यों? Because he was a thoughtful son, वो बहुत ज़्यादा क्या था, समझदार बच्चा था, यानी समझदार बेटा था, अपने पेरेंट्स की बहुत केयर किया करता था, बहुत केयरिंग था, ठीक है। Who honoured and obeyed his parents always, जो अपने माता पिता का हमेशा ख्याल रखता था, हमेशा उनका सम्मान करता था और उनकी आज्ञा का पालन भी करता था। आगे चलते हैं बच्चों, fourth question, Why did the villagers want to drown Taro? गांव वाले टैरो को उसी झरने में क्यों डुबाना चाहते थे बच्चों? आंसर है the villagers want to drown Taro. Taro को डुबाना चाहते थे उसमें, क्यों डुबाना चाहते थे? Because, क्योंकि they thought, उन्होंने सोचा, वे क्या सोचते, उन्होंने सोचा that he had tricked them, कि उसने क्या किया, टैरो ने उनको धोखा दिया है, by telling that stream gives sack, ये बता के कि ये जो स्ट्रीम है, ये जो वाटरफॉल है, ठीक है, ये क्या देता है, सैक देता है। क्वेश्चन नंबर 5 देखिए बच्चों, why did the emperor reward Taro? Taro को रिवॉर्ड क्यों मिला था, उस सम्राट ने, एम्परर ने रिवॉर्ड क्यों दिया था? The emperor rewarded him for having been so good and kind to his parents, कि इतना ज़्यादा अच्छा होने के लिए और अपने पेरेंट्स की बहुत ज़्यादा केयर करने के लिए और पेरेंट्स के प्रति बहुत ज़्यादा अवेयर होने के लिए उसको क्या दिया था, रिवॉर्ड दिया था बच्चों। ठीक है, अब देखते हैं mark the right item. Taro earn very little money because, Taro बहुत ही कम पैसे कमाया करता था। क्यों बच्चों, ऐसा क्या कारण था कि वो ज़्यादा पैसा नहीं कमा पाता था? He didn't work hard enough, क्या वो कड़ी मेहनत नहीं करता था? करता था। Second, the villagers didn't need wood, गांव वालों को लकड़ी की आवश्यकता नहीं थी। Third, the price of wood was very low. आपको फाइंड आउट करना बच्चों, आपने स्टोरी पूरी कंप्लीट रीड कर ली है। सेकंड देखिए, Taro decided to earn extra money, Taro ने ज़्यादा पैसे कमाने का निश्चय क्यों किया था? फर्स्ट देखिए, to live a more comfortable life, क्या वो अपने लिए बहुत अच्छे जीवन चाहता था? Second, to buy his old father some sack, अपने फादर के लिए क्या लाना चाहता था, वो क्या खरीदना चाहता था? सैक। थर्ड देखिए, to repair the cracks in the hut, और जो उनकी झोपड़ी में जो क्रैक्स थे, जो दरारें थी, वो उनको सही करवाना चाहता था। ठीक है बच्चों, आगे चलते हैं। Third, the neighbour left Taro's hut in hurry because, वो जो पड़ोसन उनके घर आई थी, वो जो लेडी आई थी बच्चों, उसने जल्दी जल्दी में वो उनके घर से क्यों चली गई थी, टैरो के घर से जल्दी में क्यों चली गई थी? फर्स्ट देखिए, she was delighted with the drink, क्या वो बहुत खुश हो गई थी सैक पी के? नेक्स्ट है बच्चों, she was astonished to hear Taro story, Taro की कहानी सुनकर वो बहुत ज़्यादा अचंभित हो गई थी। Third, she wanted to tell the whole village about the waterfall, क्योंकि वो क्या करना चाहती थी, पूरे गांव में उस वाटरफॉल के बारे में बताना चाहती थी। ठीक है बच्चों, तो आपको इनके आंसर्स फाइंड आउट करने हैं। क्लियर? मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में बच्चों, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thank you.